व्हाट्सएप गाइस कैसे आप सभी लोग? आज की वीडियो को करते हैं फटाफट स्टार्ट। तो आप जैसे कि टाइटल देख सकते हो how to grow your hair longer.
अगर आपके पेरेंट्स अलाउ करते हैं तो ही रखना, वरना ना रखना, ठीक है गाइस। वरना वो बोलेंगे कि मेरी वीडियो मत देख। I request you to listen your parents.
मैं अभी लॉन्ग hair रखना चाहता हूँ। मैं हमेशा जो hair है ना मेरे, वो बिल्कुल छोटे करा के आता हूँ, ट्रिम करा के आता हूँ। तो मेरे नानू नानी हमेशा बोलते हैं कि अरे यार लॉन्ग hair रख, बहुत अच्छे लगते
तेरे पे।
तो मैंने कहा ठीक है। तो सुन्नत भी है और मेरे नानू नानी ने भी कहा, परमिशन दी। सो मैं लॉन्ग hair रखने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कैसे लॉन्ग hair रखना है एंड आपको अपने बालों के लिए क्या-क्या बेनिफिट अच्छा होगा आपके बालों के लिए, वो सब चीज़ें आपको मैं रिकमेंड करूँगा और बताऊँगा। यकीन मानो गाइस, एकदम natural product बताऊँगा, ना कि कोई शॉर्ट आउट के लिए कोई भी प्रोडक्ट नहीं लूँगा ऑनलाइन से या
ऑफलाइन।
आप सही वीडियो पे आए हो, एकदम आपको एकदम बेनिफिट होगा अगर आप मेरी वीडियो देखोगे।
I guarantee about it.
First of all आपको लेना है वो natural product, it means aloe vera, जो हर घर के पास अवेलेबल होता है, मे बी आपके पास भी होगा।
एक हेल्दी ले लीजिएगा आप एलोवेरा का पीस, जो कि अच्छा अच्छा ग्रीन हो। मेरा तो पूरा प्लांट ही ग्रीन है, बहुत ही अच्छा है। मैं एक लगाया था, इतने सारे हो गए।
सो गाइस फर्स्ट थिंग आपका एलोवेरा जो है ना गाइस, जैसे कि आप यहाँ पर एजेस देख सकते हो, उन एजेस को आप हल्लुक हल्लुक पील कर लेना, धीरे धीरे पील कर लेना और बिना कोई मतलब कंजूसी किए अच्छे से करना, बिल्कुल भी मतलब साइड के पीसेस मत यूज़ करना, ठीक है, वरना आपको कहीं पे क्रैच लग जाएगा और वो आपके लिए अच्छा नहीं होगा, ठीक है। सो अच्छी तरीके से आप ना साइड से वो पूरे जो थॉर्न्स होते हैं एलोवेरा के, वो थॉर्न्स पूरे कट कर लेना, ठीक है। मिडिल से कट कर लेना, बीच में से अच्छे से कट कर लेना, एकदम स्ट्रेट कट कर लेना। कट करने के बाद ऐसे आपको कुछ कट कर लेना है गाइस। कट कर लेने के बाद देखिए गाइस क्या करना होता है, इस तरह से आपके ऐसे पील्स आ जाएंगे, दो पील्स। उसके बाद इसमें से आपको पूरा जेली लाइक स्ट्रक्चर जो है उसमें से आपको अच्छे से अच्छे तरीके से पील कर लेना है। उसमें से पूरा जो स्ट्रक्चर है इसको कट कर लेना है, ठीक है गाइस। अच्छे तरीके से आप निकाल देना पूरा।
ऐसा कुछ जेली लाइक स्ट्रक्चर आपका बन जाएगा। आप ना अपने hair को अप्लाई कर लो। ये तरीका है गाइस, अपने बालों को इस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो एलोवेरा जेल, ठीक है गाइस। देख लेना आप कैसा मैं अप्लाई करता हूँ। ऐसे आप थ्री मिनट्स तक अच्छी तरीके से आप मसाज कर लेना, जिससे कि आपका hair और पूरा जो है आपके hair के कोर्स लाइक शार्प एजेस एंड पूरा स्कल को आपको रब करना है, जिससे कि आपका जो hair है वो स्मूथ होए और सिल्की और शाइनियर बने। एंड आपके स्कल को जो है ना अच्छी तरीके से रब करना और आपके hair को भी स्कल को रब करने से जो है ना अच्छे तरीके से आपका स्कल एकदम कूल रहेगा, ठीक है। And you can grab your studies easily, uh, whatever you study or whatever you see, you can grab it easily guys. Uh, uh, you will not get any frustration because of rubbing our skull and hair. This is good for your hair growth. Not only, uh, upside, we can rub even sides. We should rub uh, sides and every everywhere wherever hair is there.
To three minutes तक आप एलोवेरा को रखना वैसे ही। उसके बाद गाइस आप जो है ना अपने hair को वॉश कर लेना और उसके बाद शैम्पू लगा के अच्छी तरीके से वॉश कर लेना, ठीक है गाइस। सो वही है प्रोसेस।
आपको अपने हल्के हाथों से अच्छी तरीके से आपको रब करना है अपने hair को और ड्राई करना है, ठीक है गाइस। आप कोई भी हीट ट्रीटमेंट वगैरह मत दीजिए अपने hair को, it can lose your hair, it can damage your hair.
आप बोलिए गाइस कैसे लग रहे हैं मेरे बाल, सिल्की शाइनियर, राइट? और आप भी hair ग्रो करना। I recommend you to do this. Apply this formula weekly twice. So at last मैं आपको ये बताना चाहता हूँ गाइस, जो भी आप हंगामा मचाए हो वॉशरूम में, आई मीन पूरा जो भी एलोवेरा का आपने नहा के स्प्रेड किया है गंदगी, उसको साफ़ ज़रूर करना, वरना आपकी मॉम अच्छी तरीके से आपको डांटेगी और आपके hair कट हो जाएंगे। I am damn sure that अगर आप ये प्रोसेस फॉलो करोगे तो आपके hair सिल्की शाइनी और अच्छे लगेंगे और आपके फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स पूछेंगे आपने ऐसे कैसे किया, तो ज़रूर मेरी वीडियो शेयर कर देना। इंशाल्लाह ये प्रोसेस फॉलो करने के बाद आपके hair जो है ना अच्छे हो जाएंगे। सो, आज की वीडियो को मैं करता हूँ and that's it for today. मिलते हैं किसी और अच्छी वीडियो के साथ। ऐसे ही वीडियोस के लिए, hair care के वीडियोस के लिए अगर आप चाहते हो तो कमेंट कर देना, uh, ऐसे ही वीडियोस बनाओ बोल के टैग कर देना एंड आपको मैं ऐसे ही वीडियो ऐसे ऐसे ही वीडियोस बनाते रहूँगा। और ऐसे ही वीडियोस के लिए आप सब्सक्राइब और लाइक कर देना। That's it for today. I hope you like this video. Thank you so much for watching. मिलते हैं किसी और अच्छी वीडियो के साथ। Bye guys.